आयुर्वेट समाधान में आपका स्वागत है दोस्तों आप लोग हमारा चैनल आज ही सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तों हम जो नुस्खे बताते हैं वो आपको वैद्यों की राय के मताविक होते हैं इसलिए आप सबसे पहले हमारे चैनल सब्सक्राइब कराएं दोस्तों क्या आपने कभी सोचा है कि आलू जो है वो आपकी सुन्दरता को निखार सकता है और इतना निखार सकता है कि आप भौँचके रह जाएंगे आप चमित क्रत रह जाएंगे अगर आप इसका हमारे बताय अनुसार पद्दती से सेवन तो लोग कहेंगे वा भई वा क्या लगाते हो आज कल तो आप बहुत सुन्दर और स्मार्ट बनते जा रहे हो तो आप भी अपने चेहरे के सारे दाग दब्बे अटा सकते हैं आखों के नीचे का डार्क सरकल कम कर सकते हैं और आपके जितने भी आखों के आज पास जितनी सू अदती बता रहे हैं कि कैसे आपको आलू का फेस पैक बनाना है लेकिन प्लीज उससे पहले आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर ले और लोगों से भी इसे सब्सक्राइब कराएं अगर आप नोटिफिकेशन प्राप्त करना चाहते हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल का जो यार करना है नमर एक आलू और अंडे का फेस पैक आलू और अंडे के फेस पैक को लगाने से चेहरे के पोर्स टाइट होते हैं आदे आलू के रस में एक अंडे का सफेध हिस्सा मिलाकर अच्छी तरह मिक्स कर लें इसे चेहरे और गरदन पर लगाकर 20 मिनिट के लिए आदे पानी से चेहरा धो लें आपको फर्क ततकाल नजर आने लगेगा आलू और हल्दी का फेस पैक के नियमित प्रयोग से तवचा का रंग साफ होने लगता है आदे आलू को कद्दू कस करके इसमें एक चुटकी हल्दी मिलाकर चेहरे पर लगाकर आदे गंटे के लिए छोड़ दें बाद में चेहरा पानी से साफ कर लें इस फेस पैक को हफते में एक बार जरूर लगाएं नमर तीन आलू और मुलतानी मिट्टी का फेस पैक ये फेस पैक आपकी तवचा में निखार लाने और मुहासों बाली तवचा की सूजन कम करने में मददगार सावित होता है इस फेस पैक को बनाने के लिए बिना छिले आलू वाला पेस्ट बना लें उसमें तीन से चार चमच मुलतानी मिट्टी और कुछ बूने गुलाब जल की मिलाकर पेस्ट तयार करें अब इस फेस्ट को अपने चेहरे और गर्दन पर लगाकर 30 मिनिट के लिए छोड़ दें ये पैक आपकी इसकिन को चमकदार बनाएगा नमर चार आलू और दूद से बना फेस्ट इसमें आपको क्या करना है आलू को चील कर उसका रस निकाल लें और इसमें दो चमच कच्चा दूद मिलाकर अच्छी तरह मिक्स करके कॉटन की मदद से चेहरे और गर्दन पर लगाएं 20 मिनिट के बाद इसको धोलें सब्ता में तीन बार ऐसा करेंगे आप देखेंगे कि आपका चेहरा क्लो करने लगा है गोरा हो गया है और फर्क साफ नजर आने लगेगा दोस्तों आईरवेद समाधान जीवन जीने की एक पद्दती है जिसमें बताए गए इन उसके वैद्दियों की राय के मताबिक होते हैं जीवन झाल्या घ्रल्स का आपिजयों की तेन लगेवान ऑगेड़ है खरुआ तर श्यीबन पने लगा है और यह है।